हेलो दोस्तों जैसे कि आज मैं आपको कुल्फी की रेसिपी बताऊंगी जैसे कि आपको भी बता है कुल्फी बनाने के लिए आपको दूद लगता है जो की गाड़ा होना चाहिए पर में जो आपको रेसिपी बताने वाली होना उसमें आपको दूद की बिल्कुल भी बहुत सĩंपल और बहुत पुराने समय की रेसिपी यह तुलजे मरियों के चीज़ की जरुचु पढ़े और वो स्वाद एक दम पुराने समही के जिस है आप जिसे खाते नहीं हैं कि ऐसी प्रकार के शाचे की जरुट नहीं पड़े कि इससे जमा सकते हैं, किसे की आइस्क्रीम है बिना दूत और बिना शक्र यानि की बिना चीनी वाली आईसक्रीम अगर आप चैनल पर नए आए ना तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए मैं इसी प्रकार की आपके साथ रेसिपी शेर करती रहोंगी और आपको कुछ इंफोर्मेशन देती रहोंगी जो आप हम सभी को जरूर काम आए और यह रेसिपी पसंद आए तो इसके बारे में में आधा कप पानी का पानी का ले सकते हैं पर ज्यादास दूद कर द Kerry कि यहांवेशना में यहां डी फाले कि इन टूंतो दू-दूद में सभी टाके सब्सक्क्राइब तो जादा तर यह तो सबसे ंदुक पर निएले रहा हैं आपको जो में आपको लेना है उर आपको इ कें तैंदे मिल्क और देसे केंड़ियों हैं तो अदकर बंक हम अधाइ पानी ले zeigt पानी ले ले लाई सकते हें इसे के आप पाई रहे आप कम और ले भी फाइन रहें था ज comment रहें अगो придやって मैं पानले केसर निया है कि थो आधे हुआरो क्यूल एक हैं या था लुट भीखे नहीं सपूर चुछनदरा इंप मिले हैं कि गरम करें प्राल यूट करें कर दोड़ा जमोचनदरा एक बाल करना हो था रही जाए06 ​​ तो समझ जाना होगा कि यह अच्छे से मिल चुके हैं सभी चीजे तीनो चीजे और दूद भी प्रॉप और यह जो आइस क्रीम का जो बेटर है अच्छे दरीके से गरम हो चुका है ठीक है यह देख सकते हैं आपके उबाल आने लग गया है और इसमे आपको और सा फ्लेवर ए अगया है अपन तो यह दूद अच्छे से बॉल हो चुका है और इससे मैंने घेस से हटा लिया है और इसमें कुछ प्रॉप झाल रिया है और यह मैंने लिया है वैनिला एस्सेंस जासे में आपको बता है आप एस सवाध के साब से फ्लेवर मिला सकते हैं स्टोबेरी यह श क्षाइब नाव उसे टोड़ी देटेट तेम प्लेवर पसंदे चॉक्लेट फ्लेवर हो तो चॉक्लेट मिला लेना इसमें स्ट्राबरी मिला लेना ख्स भी मिला सकते हो इस प्रगशिंध प्लेवर बना सकते हो कुल्फी को यह उच्छा से टीनों चीजे अशव जैसे ने र慢 रचे मिलते हैं आपको साची खरिडने की जर्वत नहीं है बहुत सी बहुत बढ़ी तरीकर से गधाती है दोनों कंटेनर को हमाई थोड़ी देर के लिए दर के लिए देरा कहना होगा आप देख सकते हैं कि मैंने दोनों कंटेनर को फ्रीजर में रखा था अगर आपको चाहिए तो मैंने इसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखिए यह एलुमिनियम फॉयल ले रखा है इससे कवर कर देंगे इससे क्या होगा जिसे आप घर पर आइस्क्रीम बनाते है तो जो बरफ आती है न वह नहीं आएगी अगर आप जो आइस्क्रीम इसे पेक कर देंगे ताकि अलग न होए अच्छे से मैंने इसको पेक कर दिया इसी प्रकार से और भी ग्लास में सेट कर सकते हैं मैं आपको एक बता रही हूँ क्योंकि मैंने बहुत कम मात्रा में आइस्क्रीम बनाई है और इसे चाकु से इस प्रकार का मार्क लगा लगा अधिए ताकि हम इसी पर आइसक्रीम की प्रकाशब्स अपार अच्छे से बन चुकि अच्छे से बन चुकी है और यह जो इसमें भी आपको एलुमिनेम फॉil लगाना है आपको इसके ओपर और डिख तो इतना ही काफी है, विस्फ में भी बवट बढ़िया तरीके से नही नहीं जमाते हैं उनके पास लोहे का जो डबा रहता है ना उसमें वो सेट करते हैं और इसमें भी आप देखते हूंगी कितनी बढ़िया लगती है इसे मैंने चार-पांच घंटे के लिए फ्रीजर में रखा है और आप देख सेते हैं कितनी बढ़िया तरीके से दोनों आइस को पानी लेना है थोड़ी देर के लिए पानी तर फॉलग थेखना थे निकल जाना है तогसि आपसे दो तीन सेंद के लिए रूम टेमपरेचर परतिर ग्रखना तो ही आसाँने निकल जाती है और थेख सकते कि दोना ऐसकर बड़िया लग रिया है ऩाट थेक्च्च्ट अहién तो इसे आप बनाने में आपको समय भी नहीं लगेगा तो जल्दी से बना लीजिए और नीचे कॉमेंट्स में जरूर मेरे साथ शेयर कर रही है कि आपको यह रेसिपी कैसी लेगी और आइसलिम का टेस्ट कैसा लगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते हु जरूर मिलेंगे तब तक लिए बाई बाई